आज हम डिस्कस करने वाले हैं HFCL limited के बारे में और समझेंगे कि कंपनी को लेकर क्या न्यूज़ है, क्या अपडेट है, क्या वो बातें हैं जो एक इन्वेस्टर को पता होनी चाहिए। हाल ही में एक बड़ी अपडेट निकल के सामने आई है, मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ इसके बारे में, लेकिन आज भी ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आज हम डिस्कस करेंगे जिससे कि कंपनी के शेयर प्राइस पे बहुत बड़ा इम्पैक्ट हमें आगे भी देखने को मिलेगा। अभी आप देख सकते हैं शेयर कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, जो आप स्क्रीन पे क्लियरली देख भी पा रहे हैं। इसके पीछे का रीज़न मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि भाई कंपनी को बीएसएनएल से बहुत बड़ा ऑर्डर हाथ में लगा है। भारत रत्न के तहत बहुत सारे गांव में कंपनी अब अपना जो वायर है, जो केबल है, वो बिछाने जा रही है, जिससे कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा HFCL को आगे होने वाला है। अब हाल ही में कंपनी ने एक और बड़ी अपडेट अनाउंस की है। पहले हम उस अपडेट को समझेंगे, फिर आगे चीज़ें डिस्कस करेंगे, जानेंगे और कौन-कौन सी वो बातें जो आपको पता होनी चाहिए। आप इधर देख सकते हैं मैंने HFCL limited का स्टॉक खोला हुआ है। डॉक्यूमेंट्स के अंदर चलेंगे तो सिर्फ एक दिन हुआ है इस अपडेट को आए। मैं सिंपली इस अपडेट को क्लिक करता हूं तो मेरे सामने जो ऑफिशियल पीडीएफ है वो ओपन हो जाती है। आप डेट चेक कर सकते हैं 29 अगस्त 2024। आज मार्केट क्लोज है, कल भी मार्केट क्लोज रहेगी। इसका इम्पैक्ट हमें 2 सितंबर के आसपास ही देखने को मिलने वाला है। अब बेसिकली क्या कहा गया है इस अपडेट में, इसको हम ध्यान से समझते हैं क्योंकि यही सबसे इम्पोर्टेंट है जो आपको क्लियरिटी दिलाएगा कि आगे अब क्या करना है। आपको बताना चाहूँगा ये जो प्रेस रिलीज़ की गई है HFCL के द्वारा, यानी कि हिंदुस्तान फाइबर ऑप्टिकल लिमिटेड के द्वारा, इसमें कंपनी ने बीएसएनएल यानी कि भारत संचार निगम लिमिटेड के लिए एक बड़े प्रोजेक्ट की जो सफलतापूर्वक, अ, जो समाप्ति है उसकी जानकारी दी है। बोला है कि भाई हमने सफलतापूर्वक बीएसएनएल का काम कर दिया है और इस प्रोजेक्ट में HFCL ने दुनिया के सबसे बड़े एडवांस ब्रॉडबैंड नेटवर्क गेटवे यानी बीएनजी प्रोजेक्ट में से एक को पूरा कर लिया है। यानी कि बीएनजी जैसा बड़ा प्रोजेक्ट अब फिलहाल पूरा हो चुका है जो कि बीएसएनएल के लिए HFCL ने किया था। अब यहाँ पर HFCL का सीधा कहना है कि भाई हमने CUPS technology का यूज़ किया है। आपको बताना चाहूँगा जो ये CUPS technology है यानी कि control and user plane separation, ये टेक्नोलॉजी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है जो कि बीएसएनएल के कस्टमर को बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। और बताया तो ऐसा जा रहा है कि भाई इस प्रोजेक्ट को पूरे भारत भर में लगा दिया गया है और इस प्रोजेक्ट में जो लगभग पैसा खर्च हुआ है HFCL का वो 390 करोड़ के आसपास हुआ है और मैनेजमेंट भी इसमें अलग से शामिल है। अब यहाँ पर हमें ये समझना बहुत ही ज़रूरी है कि जो आर्किटेक्चर इधर किया गया है इसकी क्या-क्या विशेषताएं यानी क्या-क्या एडवांटेज हैं। इस नए आर्किटेक्चर ने बीएसएनएल के नेटवर्क की जो क्षमता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दी है।
और हम कह सकते हैं कि फाइबर टू द होम यानी कि एफ टी टी एच और एंटरप्राइज जैसी सेवाओं के लिए उच्च गति डेटा सेवाएं भी प्रदान की हैं, यानी कि ज़्यादा हाई स्पीड और ज़्यादा रिन्यूएबल स्पीड हमें देखने को मिलेगी, जो कि बहुत ही अच्छा है अगर बी एस एन एल ऐसा कर पाता है तो। बोला तो ऐसा जा रहा है कि भाई लगभग 1.5 लाख ग्राम पंचायतों में भारत नेट फेस थर्ड के हिसाब से ये पूरा प्रोजेक्ट बनाया जाएगा और जो बी एन जी यानी कि जो आर्किटेक्चर है भारत सरकार के द्वारा जो प्रोजेक्ट को पास आउट किया गया है, इसमें HFCL का बड़ा योगदान रहने वाला है। अब यहाँ पर जो HFCL के जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं उनका क्या कहना है, इस पर भी थोड़ी टिप्पणी कर लेते हैं। इसको समझना इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है बिकॉज जब मैनेजिंग डायरेक्टर कोई भी चीज़ बोलते हैं तो इससे आइडिया लगता है कि भाई कंपनी में कितना पोटेंशियल और इन्वेस्टर में विश्वास भी आता है। तो चलिए देखते हैं कि भाई बेसिकली कंपनी के जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं उनका क्या कहना है। कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर यानी कि महेंद्र नाटा का ये कहना है कि हमने वो करके दिखाया बी एस एन एल के लिए जो कि दुनिया में सबसे बड़े सी यू पी एस आर्किटेक्चर अतिरिक्त बी एन जी प्रोजेक्ट को सफलतापूर्वक पूरा किया। कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर महेंद्र नाटा का कहना है कि भाई हमें अपनी कंपनी के ऊपर गर्व है क्योंकि बी एस एन एल के लिए हमने एक ऐसी टेक्नोलॉजी बनाई है जो कि बहुत कम देखी जाती है। यहाँ पर उनका ये भी कहना है कि हमने सी यू पी एस आर्किटेक्चर का आ, यूज़ किया है और इसको हमने सफलतापूर्वक पूरा भी किया है। इस प्रोजेक्ट में हमने बी एस एन एल के सभी ब्रॉडबैंड और इंटरप्राइजेस ग्राहकों के लिए बहुत अच्छी सेवाएं प्रदान की हैं। वैसे आपको बताना चाहूँगा ये प्रोजेक्ट 2022 में ही शुरू हो गया था, अक्टूबर 2022 में, लेकिन 2024 तक इसको पूरा कर लिया गया है। HFCL के बारे में भी आपको इधर काफ़ी कुछ जानने को मिल जाएगा। आपको बताना चाहूँगा HFCL एक प्रमुख तकनीक कंपनी है जो कि टेक्नोलॉजी या फिर टेलीकॉम या हम बोले ऑप्टिकल फाइबर से रिलेटेड काम करती है। कंपनी के पास अत्याधुनिक आर एन डी सेंटर है और हम कह सकते हैं कि company 5G, WiFi, optical fibre और भी बहुत सारी टेलीकॉम उत्पादों में विशेषताएं रखती है। बाकी गाइज आप क्या सोचते हैं इस अपडेट के बारे में कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल अब हम एक बार स्क्रीनर पे ये देख लेते हैं कि कंपनी के फंडामेंटल्स क्या हैं। आप क्लियरली देख सकते हैं, मैं स्क्रीनर पे हूँ, मैंने HFCL limited का स्टॉक खोला हुआ है। कंपनी का जो मार्केट कैप है वो इक्कीस हज़ार करोड़ के आसपास हो चुका है आज के टाइम में और कंपनी का पीई 58 के आसपास है। आपको बताना चाहूँगा कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय 13% है, रिटर्न ऑन इक्विटी कंपनी का 9.34% है। यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है कि कंपनी का जो फ्री कैश फ्लो है वो माइनस में चल रहा है और कंपनी का पाँच साल का सेल है वो भी आपको माइनस में ही नज़र आएगी। ओवरऑल नज़र आता है कि भाई कंपनी के इंपॉर्टेंट रेशोज बहुत अच्छे तो नहीं है, लेकिन बहुत बेकार भी नहीं है। यहाँ पर हमें कंपनी के क्वार्टरली परफॉर्मेंस देखने को मिलते हैं, जिसमें कंपनी का ओपीएम परसेंटेज 15 परसेंट के आसपास आपको देखने को मिलेगा और जो नेट प्रॉफिट है कंपनी का कंटिन्यूसली बढ़कर 111 करोड़ तक पहुँच गया है। बाकी गाइज आप क्या सोचते हैं HFCL लिमिटेड के बारे में? क्या वाकई में कंपनी आगे और भी अच्छा प्रदर्शन करेगी? अगर करेगी तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आप इसी तरह से मोस्ट एक्टिव स्टॉक्स के बारे में जानना चाहते हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि जितने भी मोस्ट एक्टिव स्टॉक्स होते हैं जिनकी चर्चा मार्केट में काफ़ी ज़्यादा हो रही है, इन्वेस्टर जिन पे काफ़ी ज़्यादा नज़र रखे हुए हैं, या हम बोलें जिनके अंदर बड़ी न्यूज़ बड़ी खबर आ रही है, जिनका इम्पैक्ट कंपनी के शेयर प्राइस पे पड़ेगा, ऐसे मोस्ट एक्टिव स्टॉक हम आपके सामने इसी तरह से लाते रहते हैं। बाकी किसी भी तरह का कोई बाय सेल होल्ड रिकमेंडेशन नहीं है। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.